गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब काफ़ी अच्छे होंगे। तो गाइज़ आज का जो व्लॉग है ना, मैंने थोड़ी सी अलग सी जो है एडिटिंग की है, तो अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट ज़रूर करना कि मैं ऐसे ही एडिटिंग क्या करूँ क्या, मुझे तो अच्छी लगी, आप बताइएगा। तो व्लॉग जो है ना वो स्टार्ट हो रहा है अर्ली मॉर्निंग से। मैं जस्ट उठी थी और दिन है सैटरडे का, तो सैटरडे संडे में थोड़ा लेट ही उठना हो पाता है। तो सात बज गए थे, मैं सात बजे उठी थी आज। और उठते ही बस सबसे पहले जो है अपना फेस वगैरह वॉश करती हूँ, थोड़े बहुत जो है ना आ, वो, वो गागल वगैरह कर लेती हूँ। और उसके बाद सीधा मैं आ गई थी किचन में, पानी गर्म कर रही हूँ। यहाँ पर पानी गर्म होता रहेगा, साथ ही बाहर से जो है ना मैं दूध वगैरह के जो पैकेट होते हैं वो उठा कर ले आती हूँ। और इतना उन्हें लेकर आती हूँ तब तक जो है पानी गर्म हो चुका होता है। तो बस पानी गर्म हो गया था, तो अभी जो है ना मैं बोतल में इसको डाल लूँगी और उसके बाद थोड़ी देर जो है बैठकर मैं तसल्ली से पानी पीऊँगी। तो अभी बस मैं ही उठी थी, Husband अभी नहीं उठे थे। रा, रात क्या हुआ था कि उनकी जो है ना ऑफिस की कॉल आ गई थी रात में डेढ़ दो बजे के करीब, तो वो थोड़ा उठ गए थे, तो इसलिए जो है ना तो वो मुझसे आज लेट उठे। देखिए अभी बस जस्ट वो भी उठकर आ गए थे। इतना मैंने पानी वगैरह गर्म किया, दूध वगैरह लेकर आई, तो आँख खुली जाती है जब मतलब कोई उठता है ना घर में, तो दूसरे इंसान की भी जो है ना आँख खुल ही जाती है। तो वो भी बस उठकर आ ही गए थे अभी। और फिर जो है उन्होंने भी पानी वगैरह पिया। तो अभी जो है ना मैंने कुछ दिनों से, मतलब मैं पहले भी करती थी बट बीच में छूट चुका था, और अभी तीन चार दिन से ना मैंने फिर से जो है थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करनी स्टार्ट की है। चाहे मतलब मैं टेन मिनट के लिए ही करूँ, बट जो है ना मैं एक्सरसाइज करती ज़रूर हूँ। और जब मैं यहाँ पर एक्सरसाइज कर रही थी ना, तो देखिए यहाँ पर Husband की जो है ना अपनी मतलब थोड़ी सी वो पता नहीं क्या करने लगे थे मुझे हंसाने के लिए। तो मैंने बोला भी था कि मैं ना ये वीडियो में डाल दूँगी, तो उन्होंने मना किया नहीं डालना नहीं, बट मैंने डाल दिया। थोड़ा अच्छा लगता है, हंसी खुशी का माहौल सुबह सुबह अच्छा लगता है। तो बस यहाँ पर ना थोड़ी सी जो है ना मैं एक्सरसाइज वगैरह कर रही हूँ। और उसके बाद जो है ना मैं मतलब एक्सरसाइज वगैरह करने के बाद मैं अनुलोम विलोम करती हूँ थोड़ा सा। अनुलोम विलोम करना मुझे मतलब पर्सनली काफ़ी अच्छा लगता है, मतलब मुझे पसंद है अनुलोम विलोम करना। तो यहाँ पर अनुलोम विलोम कर रही हूँ, Husband थोड़ा सा वॉक वगैरह कर रहे हैं और फिर फ्रेश व्रेश होकर वो भी जो है ना एक्सरसाइज वगैरह करेंगे। तो बस एक्सरसाइज वगैरह हो गई थी ख़त्म। तो देखिए मैंने मतलब डेली जो है ना मैं पानी गर्म जब करने रखती हूँ तब मिल्क का पैकेट उठा लेती हूँ, बट आज मुझे याद ही नहीं रहा, मैं पता नहीं किस काम में लग गई थी, तो अभी उठा कर लाई हूँ।
और आज छुट्टी का दिन था ना, तो थोड़ा सा मतलब सुबह के टाइम मेरे पास एक्स्ट्रा टाइम था, मतलब मुझे हबड़ा दबड़ी नहीं थी कि हाँ डुग्गू को जो है स्कूल भेजना है तो बस उठते ही जो है ना किचन में लग जाओ। तो आज थोड़ा टाइम था तो मैंने अपने प्लांट्स वगैरह को भी थोड़ा सा टाइम दिया, पानी वगैरह दिया इन्हें काफ़ी दिन बाद। तो अभी जो है बस इन सबको जो है ना मैं पानी दे रही हूँ और प्लांट्स के पास आकर मतलब उन्हें देखकर ना अलग ही खुशी होती है। और अभी मतलब वेदर थोड़ा सा अच्छा होने लगा है ना, तो मेरे सारे प्लांट्स भी जो है ना रीग्रो कर रहे हैं इतने अच्छे से। मतलब वो सर्दियों में ना बिल्कुल सारे मतलब जल से गए थे, बिल्कुल नहीं चले, करी पत्ता बिल्कुल नहीं चल रहा था, बट अब करी पत्ते में भी जो है ना काफ़ी सारी लीव्स आने लगी हैं। तो जब नई लीव्स आती है ना तो मतलब अच्छा लगता है उनको देखकर। तो बस पेड़ों को पानी दिया और मैं फिर से आ गई किचन में। मॉर्निंग वाली जो है जो झाड़ू वगैरह थी वो मैंने लगा दी थी और बस अभी यहाँ पर जो है ना बर्तन वगैरह मैं लगा दूँगी रैक में। और जब मैं काउंटर टॉप क्लीन कर रही थी ना तो मुझे ना ये जो है क्या कहते हैं बाउल दिखाई दिया। तो इसमें ना मैंने ये मेहंदी घोल कर रखी थी, दो दिन हो चुके हैं इसे घोल कर रखे हुए। तो मैं भू, मतलब भूल के डुग्गू को लेने जाना पड़ता था ना, तो फिर इतना टाइम मिलता नहीं था और सुबह छोड़ना भी पड़ता था कि मैं मेहंदी लगा लूँ दो से तीन घंटे, तो इतना टाइम मुझे नहीं मिल पाता था। तो आज थी छुट्टी, सैटरडे था, तो मैंने सोचा चलो आज लगा लेती हूँ, दो दिन से ये रखी है। तो मेहंदी में मैंने डाला है एक एग, जिससे मतलब बाल ज़्यादा रूखे ना हो। और मेरे ना हेयर जो है ना थोड़े से आगे से जो है वाइट होने लगे हैं, तो इस वजह से जो है ना मुझे मेहंदी लगानी पड़ती है। कलर वगैरह मैं यूज़ नहीं करती हूँ। तो बस मेहंदी घोल कर ना फिर मैं आ गई थी वॉशरूम में। यहाँ काफ़ी बड़ा मिरर है तो मैं इसी में देख कर जो है मेहंदी लगा लूँगी अपने बालों को। और मतलब मुझे पता नहीं था कि आ, मतलब मैं यहाँ मेहंदी लगा रही हूँ। डुग्गू भी इस टाइम तक उठ चुका था, तो पापा बेटे दोनों जो है ना किचन में नाश्ता बनाने के लिए लगे हुए थे, मुझे पता ही नहीं था मेहंदी लगाकर, क्योंकि मैं जो है ना यहाँ बेड वगैरह थोड़ा ठीक करने लगी थी, क्योंकि डुग्गू भी उठ चुका था। तो फिर सोचा चलो पहले जो है ना बेड को ही मैं लगा देती हूँ। और ये ब्लैंकेट वॉश किया था ना, तो ये मतलब थोड़ी से जो कॉर्नर है ना वो उसके गीले रह गए थे, तो मैं बस उसको जो है थोड़ा सा पलट कर यहाँ पर डाल दूँगी, तो अच्छे से धूप लग जाएगी और फिर इसे जो है स्टोर करके रख दूँगी। तो यहाँ पर बेडशीट भी जो है इकट्ठी कर दी थी। और उसके बाद मैं किचन में आई ना, तो मतलब यहाँ पर नाश्ते की फुल तैयारी थी। Husband और डुग्गू जो है दोनों लगे हुए थे अपनी पसंद का जो है नाश्ता बनाने के लिए। तो दोनों को ही ना उपमा काफ़ी ज़्यादा पसंद है और मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है उपमा। बट इस टाइम तक मतलब मेहंदी वगैरह लगाने में और काम करने में ना टाइम काफ़ी मतलब हो गया था, आठ सवा आठ बजे का टाइम हो गया था यहाँ, साढ़े आठ बजे का। तो फिर मतलब इस टाइम पर ना इतनी ज़ोर से मुझे भूख लगने लगी थी, तो फिर मैंने जो है उपमा ही खा लिया था। और भूख में तो कहते हैं ना गुलर भी पकवान लगते हैं, तो मुझे उपमा थोड़ा ठीक लगा क्योंकि भूख लग रही थी। तो यहाँ पर बस मैं भी ना थोड़े से अपने काम कर रही थी। शाम में जो सब्जियाँ और फ्रूट्स लेकर आई थी ना, मैंने आपके साथ शेयर किया था, तो उन सबको जो है अरेंज करके मैंने रख दिया था फ्रिज वगैरह में।
और साथ ही फिर बाद में जो है ना मैंने Husband की थोड़ी सी हेल्प भी करा दी थी, क्योंकि आज नाश्ते में बहुत सारी चीज़ें बनी थी। उपमा बना था, सांभर बना था, नारियल की चटनी बनी थी, तो इन सबको बनाने में मतलब टाइम लगता ही है। तो चटनी तो मैंने बनाई थी, सांभर और उपमा Husband ने बना लिया था। और अभी देखिए किचन की हालत, Husband अगर मतलब किचन में आ जाते हैं ना तो हालत ऐसी हो जाती है, मतलब समझ में नहीं आता कि कौन सा सामान उन्होंने कहाँ से उठाया है और कहाँ पर रखा है। देखिए ढक्कन, इस बॉक्स का ढक्कन कहाँ पे है। तो गैस और गैस स्टोव की, काउंटर टॉप की इतनी मतलब बुरी हालत हो रखी थी ना, तो बस यहाँ पर जो है ना मैं फटाफट से लग गई कि जल्दी जल्दी से जो है इसको क्लीन कर देती हूँ, क्योंकि फिर और भी काम करने हैं मुझे। तो बस यहाँ पर देखिए फटाफट से जो है काउंटर टॉप को क्लीन करूँगी। और ये जो मतलब सूजी वगैरह होती है ना, ये इतनी बारीक होती है, सब जगह फैल जाती है, तो उसको क्लीन करने में भी ना थोड़ा टाइम लगता है। और Husband ने सिर्फ काउंटर टॉप ही नहीं फैलाया था, जो कबर्ड थी ना ये मतलब जहाँ से जैसे सूजी का वो उठाया था उन्होंने बॉक्स, वो भी मतलब सब कुछ मिसप्लेस था, कोई कहाँ पर कहीं पर रखी थी चीज़ें, कोई कहीं पर, तो सब कुछ अरेंज करना पड़ा था। तो इसलिए मैं उनसे कहती हूँ इससे तो अच्छा है ना कि मैं खुद से ही कुकिंग कर लूँ। आ, मतलब आप जब कुकिंग करते हो ना तो मुझे जो है डबल मेहनत लग जाती है, क्योंकि एक तो सामान को अरेंज करो और गंदगी इतनी ज़्यादा होती है, उसको क्लीन करने में बहुत सारा टाइम जाता है। तो आप सबके Husband भी जब कुकिंग करते हैं तो ऐसा ही होता है क्या, ज़रूर बताना मुझे। उसके बाद जो है ना मतलब जब Husband नाश्ता बना रहे थे तो मैंने तभी जो है बीच में कपड़े भी लगा दिए थे वॉश होने के लिए, तो बस वो भी सूख गए थे। नाश्ता वगैरह सब हो चुका था, किचन भी क्लीन वगैरह हो चुकी थी, तो मैं कपड़े डालने आ गई थी। और आज जितनी भी मतलब वो थी ना जीन्स वगैरह, जैसे डुग्गू की काफ़ी थी, मेरी थी, Husband की थी, वो सारी जो है, और जो पजामे थे एक दो, वो सारे मैंने वॉश किए थे। और मेरी एक सब्सक्राइबर है, वो ना मुझे मतलब मोस्टली सब वीडियो में कमेंट करते हैं कि दीदी आप अपना लॉन्ड्री रूटीन शेयर कीजिए। तो गाइस सच बताऊं तो मेरा कुछ ऐसा लॉन्ड्री रूटीन नहीं है, मैं कुछ ऐसी मतलब टिप्स या ट्रिक्स मतलब कुछ फॉलो नहीं करती हूँ। बस जैसे मेरा मतलब आ, हिसाब होता है ना, मैं उस तरह से कर लेती हूँ। जैसे आज जीन्स वगैरह थी काफ़ी सारी, तो उन सबको मैंने एक साथ वॉश कर दिया। ब्लैक कपड़े होते हैं तो मतलब जो डार्क कलर के होते हैं उन्हें एक साथ वॉश करती हूँ, जो लाइट कलर के होते हैं वो एक साथ। बस इतनी सा ही रूल जो है ना मैं फॉलो करती हूँ। और जो नए कपड़े होते हैं जैसे, तो उनमें जो है मैं फैब्रिक कंडीशनर होता है वो लगा देती हूँ। तो देखिए अभी ना मैं दूसरे रूम में आई थी Husband वाले में, तो वहाँ पर उसकी बालकनी में देखिए यहाँ पर ना ये एक पिजन है जिसने दो अंडे यहाँ पर जो है दिए थे, तो हमने इसको यहाँ से उड़ाया नहीं था और उसके दो बच्चे बन गए थे, बट सैडली दोनों ही बच्चे जो है ना उसके मर गए। एक कल मर चुका था और एक आज जब मैंने देखा ना तब मर गया था। तो मतलब मैं Husband को भी बता रही थी तो मतलब वो भी काफ़ी दुखी थे और मुझे भी मतलब बहुत बुरा लग रहा था कि पता नहीं क्यों इसके बच्चे ऐसे मर गए। हमारी दूसरी बालकनी है, उसमें भी जो है ना कबूतर जो है यहाँ पर काफ़ी हैं, तो वो भी जो है ना बच्चे देते ही रहते हैं, तो हम उनको उड़ाते नहीं हैं।
और फिर जो है मैं आ गई थी किचन में, डुग्गू को बताया था ना लूज़ मोशन है, बट अब उसकी कंडीशन काफ़ी ठीक थी। बट आज फिर भी मैं ना उसको ये जो ओ आर एस का घोल होता है ना वो दे रही थी। तो बस इसको जो है ना तीन फ्लेवर में लेकर आए थे हस्बैंड, तो डुग्गू को ऑरेंज फ्लेवर वाला पीना था तो मैंने वही ऑरेंज फ्लेवर वाला डाला था। उसके बस इंस्ट्रक्शन पढ़ रही थी कि कैसे कैसे इसको मिक्स करना है, और उसको मिक्स करके फिर मैंने डुग्गू को दे दिया था कि इसको थोड़ा थोड़ा जो है ना पीते रहना। और फिर जो सुबह के धुले हुए बर्तन थे मुझे ध्यान आए तो मैंने उनको बालकनी में रख दिया था। अभी जो है ना घर के सारे काम हो चुके थे, क्लीनिंग वगैरह सब हो गई थी। तो मैं आ गई थी अपने जो हस्बैंड वाला रूम है ना उसमें, जो वो जिसमें वो वर्क करते हैं अपना। तो इसकी जो ये स्लाइड वाले डोर है ना, अगर आप में से किसी के यहाँ स्लाइड वाले डोर है तो आपको पता ही होगा बहुत दिक्कत करते हैं ये। तो इसका ना ये वाला जो ऊपर वाला पार्ट था ना, देखिए ये लूज़ हो रहा था, तो जिसकी वजह से ना गेट को खोलने और बंद करने में दिक्कत हो रही थी। तो मैं ना हस्बैंड को डेली बोलती थी बट वो ना टाल ही देते थे। फिर मैंने आज सोचा कि यार मतलब बार बार बोलने से अच्छा है कि हम जो है ना खुद से ही ये काम कर लें। हस्बैंड को मतलब बार बार उनकी खुशामद करने से तो अच्छा है कि खुद ही कर लो। मतलब लगता ही है दूर दूर कि काम नहीं होगा, बट करने लगो ना तो सब हो जाता है। तो मैंने इस तरह से बस पेचकस उठाया और बस इसका जो है ना पेच थोड़ा सा लूज़ था, मैंने वो टाइट कर दिया था। तो बस ये बिल्कुल हो चुका था ठीक। दूसरा जो बेडरूम है उसका भी थोड़ा सा जो है ख़राब हो गया था, तो मैंने उसको भी ठीक ही कर दिया था खुद से। वरना मैं मतलब मुझे लगा था कि मुझसे नहीं हो पाएगा, बट जब किसी काम को करने चलते हैं ना तो हो ही जाता है। तो सही बात है, किसी और की, किसी और क्या मतलब हस्बैंड की जो है आवभगत करने से या उनके पीछे मतलब बार बार किसी चीज़ को बोलने से अच्छा है कि हम उस चीज़ को जो है खुद से करने का एक बार ट्राई तो करें। चीज़ें मोस्टली हो ही जाती हैं, हम सिर्फ दूर दूर ही घबराते हैं। तो बस यहाँ पर देखिए जो है ये हो गई थी मेरी अलमारी बिल्कुल जो है सेट, इसका गेट वगैरह जो है ना अच्छे से खुल रहा था। और फिर मैं लग गई थी क्योंकि मुझे बालों पर ना दो से तीन घंटे के लिए मेहंदी लगाकर छोड़नी थी, तभी वो कलर छोड़ती है। तो मैं फिर सोचा कि चलो जो है नहाने वगैरह का टाइम है, डुग्गू और उसके पापा जा रहे थे, तो मैं भी अपना थोड़ा सा एक्स्ट्रा काम कर लेती हूँ। तो मैंने जितने भी सर्दियों के कपड़े थे ना, अलमारी मतलब इतनी खचाखच भर गई थी, गर्मियों के कपड़े रखने की बिल्कुल भी स्पेस नहीं थी। तो मैंने वो सारे कपड़े निकाल कर बेड पर रख लिए थे कि इनको जो है ना जैसे ही फिनाइल की गोली आएंगी मैं उनको जो है रख दूंगी। और फिनाइल की गोली के लिए भी मैं हस्बैंड को दो से तीन बार बोल चुकी हूँ, मतलब वो डेली ही भूल जाते हैं। मैं गई थी बाहर बट मुझे नहीं मिली, इसलिए मुझे उनको बोलना पड़ रहा था। तो मुझे लगा था कि वो भी जो है ना मुझे खुद से ही लानी पड़ेंगी। उसके बाद जो है मैं बस नहाकर आ गई थी, हेयर वॉश वगैरह सब कर लिया था। और आज मुझे मंदिर की भी क्लीनिंग करनी थी, थोड़ा सा लेट हो गया था पूजा, बट कोई नहीं, मुझे आज करनी थी तो बस मैंने कर ली। और मंदिर को क्लीन करने के लिए ना मैं एक्स्ट्रा क्लॉथ यूज़ करती हूँ। तो जो पहला वाला क्लॉथ था ना वो हो चुका था गंदा, तो फिर मैंने दूसरा कपड़ा जो है कट किया सीज़र की हेल्प से और फिर सारी जो तस्वीरें वगैरह हैं और नीचे जो डला हुआ है ना कपड़ा, इस सबको उस, उस कप मतलब उसकी हेल्प से मैंने क्लीन किया। फिर जो है मैंने थोड़ा सा हैंड वॉश करके आई थी और फिर मैंने गंगा जल छिड़क दिया था पूरी सारी तस्वीरों पर, खुद के ऊपर भी, पूरे मतलब रूम में। और फिर देखिए यहाँ पर मैंने जला दिया था दीपक और आज ना मेरा मन कर रहा था धूप बत्ती वगैरह जलाने का। मेरे हस्बैंड जलाने नहीं देते हैं, वो कहते हैं इसका धुआँ जो है ना अच्छा नहीं होता है हेल्थ के लिए। तो आपको यकीन नहीं होगा, मैं नवरात्रि पर धूप बत्ती लेकर आती हूँ और वो ऐसे की ऐसे ही रखी रहती है मेरे घर में, सिर्फ नवरात्रि नवरात्रि जलती हैं। तो आज मेरा मन था तो फिर मैंने वो निकाल कर अंदर से आज यहाँ पर जो है लगा दी थी। और फिर डुग्गू भी आ चुका था, तो डुग्गू ना मतलब जो टीका होता है ना वो लगाना पसंद नहीं करता, तो मैं उसको ना वहीं यहाँ पर वही लगा रही थी और मैंने उसे दिखाया कि देखो मैं भी लगा रही हूँ, तो फिर उसने लगवा लिया था। और वो मेरे पास आया किस लिए था, क्योंकि उसको खाना था पपाया। वो तो मैंने उसको बोला कि एक मिनट यहाँ पर बैठ जाओ, मैं पूजा कर लेती हूँ, तब मैं तुम्हें पपाया दे दूँगी। और ये मैं कल ही लेकर आई थी और जैसे ही मैंने इसको कट किया ना तो देखिए ये ना सारा कच्चा था, बस थोड़े से ही पार्ट्स था जो पका हुआ था। और जब मैंने कल उन भैया से पूछा था ना तो उन्होंने कहा था कि ये ना बाहर से ही लग रहा है बट ये जो है ना पका हुआ निकलेगा, लेकिन ये मतलब मीठा तो काफ़ी था, जहाँ से पका था वहाँ से काफ़ी ज़्यादा मीठा था। लेकिन वही है, आधे से ज़्यादा ना ये कच्चा ही था तो हमें फेंकना ही पड़ा, क्योंकि ना तो मतलब ऐसे की सब्ज़ी बन सकती है और ना ही अगर इसे रख भी देंगे तो ये फिर सड़ेगा ही, पकने से तो रहा, तो इसलिए फिर आधा पपाया जो था हमें फेंकना ही पड़ा था। तो फिर डुग्गू को दिया मैंने और हस्बैंड ने खाया, जो भी उसका मतलब पका हुआ पार्ट था वो खा लिया था और फेंक दिया था। उसके बाद फिर मैं लंच की तैयारी करने लगी थी, ऑलरेडी यहाँ पर एक बज चुका था, तो फटाफट से जो है लंच बनाना था। तो तय हुआ कि बनेगा मतलब लौकी डालकर जो दाल बनाते हैं वो और चावल। और मेरा मन था आज थोड़ी सी मीठी सेवइयाँ खाने का, तो मैं यहाँ पर मीठी सेवई बना रही हूँ। मैं किस तरह से बनाती हूँ वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मैंने भगोना लिया है, इसमें मैं ना अपने तीनों के हिसाब से कटोरी से नाप कर मैंने दूध लिया है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही ले लिया है क्योंकि ये पकेगा भी कुछ देर तो कम हो जाता है। तो मैंने तीन साढ़े तीन कटोरी फुल भर के जो है दूध ले लिया है। और ये बोम्बिनो की जो है ना सेवइयाँ आती हैं, ये भुनी हुई रहती हैं, बस आपको जो है तोड़कर इनको दूध में डालना होता है। तो एक बार मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, मुझे अच्छी लगी थी तो इसलिए मैं दोबारा भी बना रही थी, तो सोचा आपके साथ शेयर कर देती हूँ। तो दूध मैंने पकने के लिए रख दिया था, दूसरे वाले बर्नर पर रख दिया था क्योंकि ये कुछ ज़्यादा ही स्लो चल रहा था। और फिर मैंने चावल भी भिगा कर छोड़ दिए थे, दूसरी तरफ दाल बॉईल हो रही थी। और अब जो है ना मैंने जो चीज़ें मुझे चाहिए थी सेवैया बनाने के लिए वो निकाल ली थी। तो मैंने यहाँ पर बादाम और काजू लिए हैं।
मुझे जो है ना किशमिश वगैरह ज़्यादा अच्छी लगती नहीं है, इसलिए मैंने किशमिश नहीं डाली, सिर्फ बादाम और काजू का ही टेस्ट जो है ना मुझे हलवा हो या फिर खीर हो या सेवैयाँ हो, उनमें सिर्फ बादाम और काजू का ही टेस्ट अच्छा लगता है। तो मैंने निकाला है अपना ये जो ड्राई फ्रूट चॉपर मंगाया था। ये वैसे तो अच्छा है बट इसमें एक ही कमी है, इसमें ना एक चूड़ी सी दी हुई होती है। देखिए मैं अभी दिखाऊंगी, ये ये ना मतलब अगर इसे आप होल्ड करके नहीं रखेंगे ना तो ये निकलती रहती है। तो मैंने ना इसको अब लगाकर तो और लग जाती है वैसे तो ईजिली, लगाकर इसको अच्छे से होल्ड कर लिया था। तो फिर देखिए इसने कितने अच्छे से जो है ड्राई फ्रूट चॉप कर दिए थे, एक भी ड्राई फ्रूट बचा नहीं था अंदर। और देखिए कितने सारे, मतलब दो मिनट भी नहीं लगती है आपको इसे चॉप करने में। तो काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। अगर जैसे खीर वगैरह बनाओ ना तो काफ़ी दिक्कत होती है ड्राई फ्रूट वगैरह चॉप करने में। और अभी जो है जो सेवैयाँ थी ना मैं उनको कट करने लगी थी, तो मैं पहले तो इसे जो है स्पून और नाई जो वो होता है सीजर उसकी हेल्प से कर रही थी, बट उसकी हेल्प से ना ये इधर उधर बिखर रही थी। तो फिर मैंने सोचा हाथ से ही कर लेते हैं। तो फिर मैंने इसे जो है ना मैं हाथ से ही इसको तोड़ने लगी थी, छोटे छोटे मैंने इसके पीसेस कर लिए थे, क्योंकि इतनी बड़ी जो लंबी है ये तो ना तो भगोने में आएंगी और ना ही मतलब इतनी लंबी खाई जाएंगी। तो मैंने बस इनको थोड़ा सा जो है तोड़ लिया था छोटा छोटा करके, और जितना मुझे लगा सफिशिएंट मैंने बस उतनी तोड़कर दूध में उबाल आ चुका था तो दूध में ये मिक्स कर दी थी। साथ ही जो है ड्राई फ्रूट भी मैंने यहीं पर डाल दिया था और फिर मैंने कम से कम 20 से 25 मिनट इसे स्लो गैस पर पकने के लिए छोड़ दिया था। तो देखिए इसकी कंसिस्टेंसी ना कुछ इस तरह की हो गई थी। और आज मैं इसमें जो है गुड़ डालने वाली थी, आप चाहें तो आप शुगर भी डाल सकते हैं, बट मुझे जो खीर या ये इस तरह की सेवैयाँ होती है ना मुझे गुड़ वाली ज़्यादा पसंद है, तो इसलिए मैंने आज गुड़ डाला था और गैस कर दी थी बंद, नहीं तो गुड़ जो है ना फट जाता है। तो और बस देखिए यहाँ पर दाल भी रेडी है, चावल भी रेडी है। तो ये हमारा आज का जो है लंच था और ये मीठी सेवैयाँ भी बस बनकर रेडी थी, तो इन्हें सर्व कर लेते हैं। उसके बाद हम सब मिलकर करेंगे अपना आज का लंच। तो लंच आज करने वाले थे हम अंदर रूम में, क्योंकि थोड़ी सी मूवी वगैरह वॉच करनी थी, बाहर डुग्गू नहीं देखने देता, उसे अपने कार्टून देखने होते हैं। तो बस आज का जो व्लॉग था ना वो इसी तरह था। आज का सैटरडे जो था मेरा वो इस तरह से निकला। I hope आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। और हाँ, अगर आपको थोड़ा सा भी मोटिवेट करती हूँ मैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye guys, bye bye.